नमस्कार दोस्तों, welcome to market क्या लगता है। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे NIFTY और BANKNIFTY का ईओडी सेटअप क्या है और साथ में डिस्कस करेंगे इंट्राडे में कौन से लेवल के ऊपर बुलिश और किस लेवल के नीचे बेरिश देखना चाहिए। और साथ ही साथ हम डिस्कस करने वाले हैं आज ब्रेथ चार्ट यानी ब्रेथ analysis भी करेंगे ऑल एसेट क्लास और एज यूजुअल कौन सा चार्ट यानी कौन सा स्टॉक जो है आरएस चार्ट पे और प्राइस चार्ट पे दोनों पे भी इंटरेस्टिंग दिख रहा है, तो उस पे भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं NIFTY से। आज NIFTY 48 पॉइंट पॉजिटिव क्लोज दिया और BANKNIFTY 333.333 पॉइंट पॉजिटिव क्लोज दिया। तो क्या ये कंटिन्यूअस एक नेगेटिव जो ट्रेंड था, नेगेटिव जो मूव था 22,000 ऑलमोस्ट 700 800 से, क्या ये एक अब ट्रेंड चेंज हो रहा है? तो ये जरूर हम देखेंगे। और लास्ट वीडियो में हमने ये डिस्कस भी किया था सैटरडे को कि हो सकता है कि पॉसिबल एक या दो दिन में जब ट्रेंड जो है थोड़ा पॉज ले सकता है और रिवर्स हो सकता है, लेकिन हम प्रीएम्प्ट नहीं करेंगे, हम वेट करेंगे ब्रेथ चार्ट का कि क्या वहां से कुछ हिंट आता है क्या। तो सबसे पहले आज जो हम स्टार्ट करेंगे ब्रेथ चार्ट से ही, और जब उसके लिए RZONE में हम गए और यहाँ पे ब्रेथ में RZONE में ब्रेथ में जाके अगर आप रन करेंगे NIFTY 50 इंडेक्स का, तो ये क्लियर इंडिकेशन क्या था, ये जो रेड कैंडल जो दिख रहा है 26 था, उसके बाद 28 हुआ, उसके बाद आज 38 हुआ। तो इसका मतलब क्या हुआ, फर्स्ट ये इंडिकेशन है कि पार्टिसिपेशन स्ट्रांग होते जा रहा है। जो वीक था वो पार्टिसिपेशन अब धीरे धीरे जैसे जैसे मार्केट ऊपर जा रहा है, प्राइस ऊपर जा रहा है, पार्टिसिपेशन भी हो रहा है। ऐसा नहीं कि वीक पार्टिसिपेशन है। सेकेंड थिंग, अगर हम इसको थोड़ा जूम करें तो ये ब्रेथ चार्ट है। अगर एवरेज का अगर हम देखें तो जब ये बुलिश क्रॉसओवर उसके बाद बेरिश क्रॉसओवर हुआ था, तो जब हमने हिंट दिया था कि अब एटलीस्ट थोड़ा पॉज यानी पॉसिबिलिटी है ये अप मूव जो है, अप ट्रेंड जो है स्मॉलर टाइम फ्रेम पे, ये हो सकता है कि पॉज ले और वहीं से एग्जैक्ट करे यानी करेक्शन आया 22,700 800 पॉइंट जो दिख रहा है, और वहां से ये जो डाउन साइड आज जो 22,000 अप्रॉक्स 21,821 का जो लो लिया है, तो वहां तक ये आया। अब ये फर्स्ट टाइम फिर से आज बुलिश क्रॉसओवर दिया। तो दोस्तों एटलीस्ट ये तो एक सिग्नल जरूर हो गया कि अब शॉर्ट अवॉइड करो। जैसे यहां पे लॉन्ग मैंने हमने बोला था कि लॉन्ग अवॉइड करो, अब शॉर्ट अवॉइड करो। अब आपके पास अपॉर्चुनिटी होना चाहिए क्या कि अब बुलिश अपॉर्चुनिटी आप कैप्चर करो। तो फर्स्ट हिंट NIFTY में इंडिकेशन है बुलिश क्रॉसओवर। अब आपको बुलिश अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए, एटलीस्ट बेरिश जो भी अपॉर्चुनिटी आता है थोड़ा होल्ड कर दो अब उसको, जब अगर बेरिश क्रॉसओवर होगा तो फिर हम देखेंगे। अब इसके साथ साथ थोड़ा बैंक इंडेक्स का भी हम देख लेते हैं आज, और तब हम आएंगे because क्या NIFTY बैंक जो है पार्टिसिपेशन हुआ है वहां पे भी या नहीं। तो एक दिन पहले यानी 2 दिन पहले 16 था, उसके बाद 16 सेम प्राइस नीचे आया, लेकिन वही ब्रेथ ऊपर में ही रहा, यानी सेम फ्लैट रहा, और 25, सो सॉर्ट ऑफ डाइवर्जेंस दिखा। लेकिन हाँ, यहाँ पे अभी भी क्रॉसओवर नहीं हुआ है। कल अगर ये कंटिन्यू होता है मोमेंटम आज वाला, तो पॉसिबिलिटी है ये क्रॉसओवर हो जाए। तो आपको फिर बैंक इंडेक्स पे भी आपको ध्यान में रखना है कि बैंक यानी NIFTY 50 भी बैंक भी सपोर्ट कर सकता है। अब NIFTY 450 का देखते हैं, क्यों हम ये देख रहे हैं, because जब आप ब्रॉडर मार्केट की अगर हम बात करते हैं NIFTY 450, तो यहां पे हम NIFTY 500 लेते हैं और स्कैन करते हैं। तो स्कैन के बाद ये रिजल्ट देगा कि ब्रॉडर मार्केट में क्या हुआ है, क्या वहां पे कुछ हलचल है, यानी जो अपसाइड जा रहा है पार्टिसिपेशन हो रहा है या नहीं। सो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे स्कैन होके NIFTY 500 का ये ब्रेथ है और यहाँ पे भी क्रॉसओवर हुआ है 17, उसके बाद 23, उसके बाद 27, तो पार्टिसिपेशन हो रहा है। अब NIFTY 450 में इसका मतलब क्या है कि all over market, broader market में भी पार्टिसिपेशन है, कंटिन्यू हो रहा है, बुलिश क्रॉसओवर हो रहा है। <clears throat> तो पॉसिबिलिटी है ट्रेंड, बुलिश ट्रेंड अब रिज्यूम हो सकता है। तो कौन से लेवल के नीचे हमको बेरिश फिर से जाना चाहिए वो सब पे बात करेंगे। फिलहाल अब चार्ट पे आ जाते हैं और NIFTY 50 का ये चार्ट है <clears throat> जहां पे हमने ये चार्ट ट्वीट भी किया था और टेलीग्राम चैनल पे भी डाला था। सो ये बेरिश 45 डिग्री ट्रेंड लाइन जब प्लॉट किए थे, यानी ऑलमोस्ट 3 मई को, और 3 मई से 13 मई है, ऑलमोस्ट 10 दिन तक ये कंटिन्यूअस डाउन ट्रेंड में रहा। अब इसने ये ब्रेकआउट दिया है और उसके ऊपर ये प्रोबेबल डायगोनल ट्रिपल टॉप, जिसको अगर कल यहाँ पे डबल टॉप मिलता है तो प्रोबेबल डायगोनल ट्रिपल टॉप होगा, और अबव डी स्मार्ट लाइन भी है। और अपसाइड जो काउंट है 22,400 और 22,560 जो दिख रहा है, ये एक काउंट अभी भी ओपन है। अब ये बेरिश जो काउंट है ये इनवैलिड काउंट हो गया। क्यों? Because जो ये हाई था इसके ऊपर प्राइस चला गया। तो अब अपसाइड जो दिख रहा है ये पॉसिबल यानी 22,560 अभी तक, इसके बाद फिर से जो काउंट आएगा वो हम जरूर आपको इंटीमेट करते रहेंगे। बट ओवरऑल सेटअप जो है जरूर बेरिश ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट दिया है तो बुलिश जरूर हो गया है, इसमें कोई डाउट नहीं दिख रहा है। हाँ, अब ये फेल कब हो जाएगा? अगर प्राइस 22,000 के नीचे अगर सस्टेन होता है तो ये पैटर्न फेल हो जाएगा और फिर से आपको बेरिश अपॉर्चुनिटी दिख सकता है। तो 22,000 आपका एक बोल सकते हो कि बेस लेवल हो गया, एक सपोर्ट हो गया, इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल हो गया। ओके, सो अब आते हैं NIFTY बैंक का। और NIFTY बैंक जो ये डी स्मार्ट लाइन है, एक सिंपल सिस्टम भी अगर हम फॉलो करें तो यहाँ पे बुलिश क्रॉस बुलिश हुआ था, फिर प्राइस एक अच्छा खासा मूव, फिर बेरिश हुआ, प्राइस नीचे आया और अब जो है फिर से बुलिश हुआ है। तो क्या ये ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा? पॉसिबिलिटी है, ट्रेंड कंटिन्यू हो सकता है। जो करंट पैटर्न फेलियर लेवल है वो 47,300 के नीचे अगर आता है तो पैटर्न फेल हो जाएगा। तो इस पे आप ध्यान रखिए, 48,700 और भी जा सकता है, बट ट्रेंड फॉलोअर के लिए आपको वॉकिंग लाइन यानी डी स्मार्ट का वॉकिंग लाइन पे आपको ध्यान देना है। तो यहां पे भी जरूर बुलिश सेटअप हो गया है। अब ये दोनों के बाद हम इंट्राडे लेवल की बात करेंगे, लेकिन उसके पहले थोड़ा NIFTY 50 का ईओडी चार्ट हम देख लेते हैं कि क्या वहां पे कोई चेंजेज हुआ है या नहीं। तो 0.1% बॉक्स साइज हम यूज करते हैं और यस, प्राइस ने मूविंग एवरेज के नजदीक, सॉरी 45 डिग्री ट्रेंड लाइन के नजदीक सपोर्ट लिया है। क्या ये कब तक ये सस्टेन होता है? तो 21,900 जैसा हमने न्यूज़लेटर में भी मेंशन किया है, सो कि 21,900 और 800 ये एक मेजर सपोर्ट है। इसके नीचे अगर प्राइस जाता है तो पॉसिबल ये ट्रेंड रिवर्स हो जाएगा, जो कंटिन्यूअस जो बुलिश ट्रेंड था वो अब चेंज हो जाएगा। लेकिन जब तक इसको होल्ड करता है बहुत ज्यादा डरने की बात नहीं दिख रही है। हाँ, अभी भी ये मुझे साइडवेज मूव ही है, because जो 45 डिग्री ट्रेंड लाइन आपको दिख रहा है, ये 45 डिग्री ट्रेंड लाइन के अपसाइड या डाउनसाइड जब तक नहीं आता है तब तक एक मेजर ट्रेंड चेंज नहीं दिख रहा है। ये एक नैरो रेंज में ही है और ये नैरो रेंज बोलना आसान है, बट बाई 22,000 के इंडेक्स पे 1000 पॉइंट का भी पॉसिबल है, ये जो कि ये साइडवेज मूव आपको क्लियरली विजिबल है। सो ओवरऑल सेटअप अभी भी न्यूट्रल जरूर है। अब NIFTY बैंक की अगर हम बात करते हैं, ईओडी सेटअप में क्या कुछ चेंजेज हुआ है, तो यहाँ पे 0.15% यस, तो अभी भी सेटअप न्यूट्रल ही है, because sorry bearish है, because moving average के ऊपर में नहीं गया है। बट अगर यहाँ फॉलो थ्रू आएगा तो बेरिश हो जाएगा। लेकिन जो ब्रेथ के हिसाब से अगर आप देखो तो ब्रेथ क्या था, एक्सट्रीम जोन में था, तो फर्दर सेलिंग प्रेशर थोड़ा मुश्किल था, करेक्ट। अब अगर ब्रेथ अगर एक्सट्रीम जोन में है, फर्दर सेलिंग प्रेशर नहीं है, तो पॉसिबिलिटी है एक पुल बैक, और पुल बैक क्या ये सस्टेन होगा? बुलिश क्रॉसओवर भी अगर कल कंटिन्यू होता है तो इसमें पॉसिबिलिटी है। ये एक फर्स्ट जो लेवल है 48,500 तक पॉसिबिलिटी है, पहला लेवल पॉसिबिलिटी है, तो इस पे आप ध्यान रखिए। अगर आप बुलिश होते हैं तो 47,400 ये जो लेवल है क्लोजिंग बेसिस पे आपका इंपॉर्टेंट है NIFTY बैंक के लिए। तो ये रहा आपका ईओडी लेवल। अब इंट्राडे की बात कर लेते हैं, और इंट्राडे में जो NIFTY का जो चार्ट सेटअप है, यस बुलिश जरूर हो गया है सेटअप, और 22,260 के ऊपर अगर सस्टेन होता है कल तो पॉसिबल एक अपसाइड मूव आपको मिल सकता है, और 22,000 के नीचे अगर सस्टेन हुआ तो बेयरिश अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए। तो ये आपका फ्यूचर का लेवल रहा। अब BANKNIFTY फ्यूचर की बात करते हैं तो यहाँ पे भी चार्ट सेटअप जरूर बुलिश हो गया है, और 48,111 के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबल आपको बुलिश अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए, और 47,350 के नीचे अगर सस्टेन हुआ तो बेयरिश अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए। अब FINNIFTY की बात करते हैं, 21,400 के ऊपर अगर सस्टेन हुआ तो बुलिश अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए, 21,200 के नीचे अगर सस्टेन हुआ तो बेयरिश अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए। यहाँ पे भी सेटअप टर्न हो गया है बुलिश में। सेंसेक्स की बात करते हैं, और सेंसेक्स में 73,100 के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबल बुलिश अपॉर्चुनिटी, और 72,400 के नीचे अगर सस्टेन हुआ तो आपको बेयरिश अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए। यहां पे भी सेटअप टर्न हो चुका है बुलिश में। अब गोल्ड की बात करते हैं, और गोल्ड ने यहाँ पे यस रेजिस्टेंस जरूर लिया है, 73,000 का एक रेजिस्टेंस लिया है, और अब कल के लिए यानी लेवल की अगर हम बात करें तो 72,600 के ऊपर अगर सस्टेन हुआ तो आपको बुलिश अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए, और डाउन साइड मूव अगर यानी 71,800 के नीचे अगर सस्टेन होता है तो आपको डाउन साइड मूव देखना चाहिए, जो कि 71,000 तक ये जा सकता है, और उसके नीचे भी पॉसिबल है। अगर आप इस कॉलम से काउंट अगर प्लॉट करते हो तो दोनों काउंट आपको दिखेगा, जो कि 70,200 तक का। अब देखते हैं सिल्वर की बात करते हैं, और सिल्वर का लेवल क्या है, तो यस यहाँ पे जरूर बुलिश हो गया है, और 85,000 अगर 200 सॉरी ये जो लेवल है 300 के ऊपर अगर जाता है तो पॉसिबल बुलिश अपॉर्चुनिटी आपको देखना चाहिए, और 84,500 के नीचे अगर आता है तो आपको बेयरिश अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए। तो इस पे आप नजर रखिए, और यस बेयरिश, यस यहाँ पे भी क्रॉस ओवर है, तो मुझे गोल्ड से ज्यादा सिल्वर बुलिशनेस इसमें यहाँ पे दिख रहा है, तो पॉसिबिलिटी है because chart के हिसाब से हम बता रहे हैं। तो बट जो लेवल हमने डिस्कस किया इस लेवल पे ध्यान रखिए, और वीडियो हम शूट काफी पहले कर दे लेते हैं और उसके बाद भी मार्केट चालू रहता है कमोडिटी मार्केट, तो हो सकता है कि लेवल आपका चेंज हो। तो जब आप वीडियो रिलीज करते हैं तो उस समय जरूर आप लेवल देख लीजिएगा कि कौन सा लेवल है, और डी स्मार्ट लाइन आप प्लॉट कीजिए। अगर ये डी स्मार्ट लाइन जितने भी इंडिकेटर हम बात करते हैं, चार्ट की बात करते हैं, तो ये सब फ्रीली अवेलेबल है। अगर आपके पास Definedge Securities में अगर DEMAT अकाउंट है, अगर दोस्तों है तो आप जाके ये इंडिकेटर प्लॉट कीजिए और लाइव में भी आप इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। इवन 1 मिनट टाइम फ्रेम पे आप पॉइंट एंड फिगर के 1 मिनट टाइम फ्रेम पे आप ट्रेड कैसे कर सकते हो, जो कि हमने बताया जो यानी 3 बॉक्स रिवर्सल चार्ट हुआ या BANKNIFTY या NIFTY का जो हम डिस्कस करते हैं, तो उस पे आप कैसे ट्रेड अपॉर्चुनिटी आप देख सकते हो तो थ्रू लाइव। अगर आपके पास Definedge में DEMAT अकाउंट नहीं है तो जरूर आप जाके ओपन कीजिए, लिंक जो है आपके डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। अब देखते हैं all asset class, because breadth हमने कवर कर लिया है, तो ऑल एसेट क्लास यस, यहाँ पे NIFTY जरूर डी स्मार्ट के नजदीक सपोर्ट लिया है। क्या ये कब तक सपोर्ट लेकर रहता है या यहाँ से ट्रेंड रिज्यूम होता है, तो 21,800 850 जो ये लेवल है, ये एक लक्ष्मण रेखा है आप बोल सकते हो। इस लेवल को आप जरूर ध्यान में रखिए। अगर 21,800 के नीचे क्लोज हुआ ना तो आप समझ के चलो, अगर आपका यानी कुछ अगर होल्ड करके रखे हो तो जरूर उसका चार्ट आप देखो। इवन एवरी टाइम चार्ट देखते रहना चाहिए। अगर कहीं पे डबल बॉटम सेल या एग्जिट स्ट्रेटजी आपका ट्रिगर होता है तो जरूर एग्जिट हो जाइए, वेट मत कीजिए। लेकिन थोड़ा बुलिशनेस तो अभी यहाँ पे जरूर दिख रहा है, because crossover हुआ है, तो हो सकता है एक पुल बैक हो। कहां तक पुल बैक वो चार्ट पे देख के देखेंगे और वहां पे समझे। हाँ, गोल्ड अपॉन NIFTY 50, उसके बाद जीएस कंपोजिट और यूएसडी आईएनआर तीनों ही कॉलम ऑफ वो में जरूर आज आया है, बट अभी भी हम बोल सकते हैं कि गोल्ड आउट परफॉर्म कर रहा है, लेकिन USD INR GS composite under performance. अगर ये अंडर परफॉर्मेंस कंटिन्यू रहता है तो ही आपका इक्विटी मार्केट के लिए गुड साइन होगा। अगर ये आउट परफॉर्मेंस शुरू हो जाता है, यानी डी स्मार्ट लाइन के ऊपर जीएस कंपोजिट और यूएसडी आईएनआर भी चला जाता है, ये आरएस चार्ट, तो इक्विटी मार्केट के लिए बैड साइन रहेगा। और दोस्तों 21,800 उस समय ये लेवल हो सकता है कि ब्रीच करे, तो इसको आप जरूर आप ध्यान में रखना। अब ओपन इंटरेस्ट के हिसाब से एक बार देख लेते हैं, तो अभी भी 23 यानी 22,500 का एक लेवल जो मुझे दिख रहा है, और यहाँ पे 22, तो 22,000 और 22,500 ये दो लेवल पे आप नजर रखिए।
पॉसिबल इसी रेंज में अभी हो सकता है कि यानी ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी आपको मिले। एक बार 22,500 ब्रेक करेगा तो फिर 23,000 की तरफ जाने की कोशिश करेगा। अब वीडियो के लास्ट पार्ट पे आते हैं और जहां पे स्टॉक के लिए हम देखते हैं ऐप में आए और RZONE में अब स्टॉक देखते हैं कि कौन सा स्टॉक जो रिलेटिवली स्ट्रांग है। तो यहाँ पे हम NIFTY 750 आज लेते हैं, because broader market में अगर है तेजी तो पॉसिबल है कि यहाँ एक यस टर्टल ब्रेकआउट हमने सिलेक्ट किया, AFT और टर्टल ब्रेकआउट, और डिवाइड किया किससे, NIFTY 500 से। और इसके लिए जो हमने सिलेक्ट किया double top buy, box size थोड़ा बढ़ा रहे हैं और 1% कर रहे हैं। मुझे ऐसा स्टॉक चाहिए जहां पे ऑलरेडी ब्रेकआउट हो चुका है और RS chart पे भी ब्रेकआउट है। तो NIFTY 750 को जो स्टॉक है उसको डिवाइड किया NIFTY 500 से, और अब देखेंगे कि कौन सा स्टॉक जहां पे चार्ट सेटअप इंटरेस्टिंग है और RS पे भी ब्रेकआउट है। सो ये स्कैन हो रहा है और यहाँ पे अगर हम सबसे पहले BEML का एक बार चार्ट देखते हैं और उसके बाद देखेंगे कि एक एक चार्ट देख लेंगे कि कैसे बिहेव कर रहा है। और सॉरी यस कंप्लीट हो गया है। तो अगर हम औरो फार्मा यहाँ पे देखते हैं और औरो फार्मा का अगर हम चार्ट देखें, ये एक बार 1% का चार्ट हम प्लॉट करें। इवन 0.25% का अगर आप चार्ट देखो तो बुलिश ABC breakout है, इसने कंसोलिडेशन ये ऑलमोस्ट ब्रेकआउट दिया है। पॉसिबिलिटी है ये अपसाइड 1247 1337 तक 1% पे हमने रन किया है। तो यहाँ पे पैटर्न फेलियर लेवल बिलो 1110 है, 1111 ये पकड़ के चलो ये लेवल और पैटर्न फेलियर लेवल, तो इस पे आप नजर रखिए, जो कि एक अच्छा खासा यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है। तो 1279 1456 तो यहाँ दिख सकता है because RS पे भी आउट परफॉर्मर है। उसके बाद BEML और हेरिटेज फूड देखते हैं। BEML का 1% का चार्ट, यस इंटरेस्टिंग चार्ट है, स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड। अब देखो प्राइस NIFTY क्या हुआ है, NIFTY करेक्ट हुआ था उसके बाद, लेकिन ये प्राइस ऑलरेडी ब्रेकआउट दिया है, RS पे भी ब्रेकआउट है, तो इस पे आपको नजर रखना चाहिए। पॉसिबिलिटी है ये एक अच्छा खासा अप ट्रेंड में है। 3196 जो है यहाँ पे जो दिख रहा है, यस 3200 यानी पैटर्न फेलियर लेवल दिख रहा है। हेरिटेज फूड, ये एक मुझे इंटरेस्टिंग चार्ट दिखा है हेरिटेज फूड का, जो कि अगर आप यस 1% पे क्लियर 100% सॉरी नॉट यानी बेयर ट्रैप है और बेयर ट्रैप फॉलो थ्रू है in up trend, plus anchor column follow through भी है। पॉसिबिलिटी जो है ये 424 512 का है। अगर प्राइस डबल टॉप यानी 362 इवन 365 के ऊपर सस्टेन होता है तो 335 आपका पैटर्न फेलियर लेवल है। एक इंटरेस्टिंग इसमें क्या है हेरिटेज फूड में, आप देखो ट्रिपल टॉप फॉर्मेशन हुआ है ऑन 3% चार्ट, तो ट्रिपल टॉप 3% के चार्ट पे हुआ है यानी हायर टाइम फ्रेम पे। तो ये जो दिख रहा है ये क्या कहीं ना कहीं इसमें कुछ तो ऐसा दिख रहा है कि जहां पे पॉसिबिलिटी है कि एक अप ट्रेंड कंटिन्यू रहे, तो इस पे आप नजर रख सकते हो हेरिटेज फूड। उसके बाद एक HG infra, yes HG infra भी अच्छा दिख रहा है because देखिए ये सब स्टॉक हम इसलिए डिस्कस कर रहे हैं कि आपको अगर यहां से अगर ट्रेंड कंटिन्यू रहता है NIFTY में तो पॉसिबिलिटी है यहां एक मोमेंटम आपको मिले जो कि अपसाइड 1413 हो सकता है और 1200 के ऊपर अगर सस्टेन होता है, क्लोज होता है क्लोजिंग बेसिस पे, तो पॉसिबल है एक अपसाइड मूव मिले। 1135 पैटर्न फेलियर लेवल हो सकता है। उसके बाद यस, तो यहाँ पे इसको थोड़ा अवॉइड करते हैं। सारधन इंजीनियरिंग, यहाँ पे भी पैटर्न फेलियर लेवल जरूर आपका 255 है और जिसको आपको नजर में रखना चाहिए। तेजस नेट, ये एक इंटरेस्टिंग स्ट्रॉन्ग आउट परफॉर्मर और करंट जो पैटर्न फेलियर लेवल है बिलो 1069, तो तेजस नेट पे। और यूपीएल स्ट्रॉन्ग सी, ये अगर हम देखें तो ये क्या क्लियर डाउन ट्रेंड में है, लेकिन जो करंट जो सिनेरियो यानी अल्ट्रा शॉर्ट टर्म में अगर हम देखें तो ये स्टॉक ने आउट परफॉर्म किया। अब यहाँ पे बाई सेल बाई यानी बुलिश ब्रॉडनिंग फॉर्मेशन हुआ है, बट करंट एंट्री अगर आप करते हो तो आपका रिस्क जो है थोड़ा अफोर्डेबल नहीं है, तो wait for the next follow through. या अगर आपको लोअर टाइम फ्रेम यानी 0.25% पे यस यहाँ पे भी वेट करना पड़ेगा। तो अगर कोई छोटा करेक्शन और उसके बाद नेक्स्ट जो ब्रेकआउट होता है that will be interesting, but stock जो है आरएस पे आउट परफॉर्म कर रहा है, तो ये इसका आप लिस्ट बना सकते हो और अकॉर्डिंगली आप अपने चार्ट के हिसाब से आप ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। तो ये रहा है आपका ओवरऑल आज का स्टॉक जिसमें हमने डिस्कस किया BEML, Auro Pharma, Heritage Food, HG Infra, Tejas Net, Sharden Engineering और यूपीएल। ये सभी स्टॉक पे आपको नजर रखना चाहिए because relatively ये आउट परफॉर्मर है in current scenario. दोस्तों ये कमेंट आया था कि सर जो 0.05% वन बॉक्स रिवर्सल आप देखते हो कि ट्रेंड के लिए और ट्रेडिंग के लिए 0.05 और 3 बॉक्स रिवर्सल। सो दोस्तों एक चीज आप समझिए, दोनों हम लोग ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव यूज कर सकते हैं, दोनों ट्रेंड पर्सपेक्टिव। ऐसा नहीं है कि आपको वन बॉक्स रिवर्सल आप ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव यूज नहीं कर सकते हो। अगर आप, जैसे हमने बताया कि वन बॉक्स रिवर्सल चार्ट में आपका जो एंकर पॉइंट है प्रीवियस टू एंकर के ऊपर गया, मतलब क्या है कि सस्टेन उसके ऊपर हो रहा है, तो पॉसिबिलिटी ऑफ ट्रेंड कंटिन्यू रहता है। अब थ्री बॉक्स रिवर्सल अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो थ्री बॉक्स रिवर्सल आप कर सकते हैं, because ये एक कमेंट आया था तो हमने सोचा कि इसको एड्रेस करूं। तो दोनों ट्रेंड पर्सपेक्टिव दोनों ही आप what you can say यानी ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव आप यूज कर सकते हो। सो होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड कमेंट कीजिए। Thank you so much.